19 तारीख को, अर्थात 19 दिसंबर को मैंने एक वीडियो लोड किया था। शीर्षक था, कमज़ोर छात्र गणित कैसे सीखें। और उसी दिन अंग्रेज़ी में भी एक वीडियो मैंने लोड किया हुआ था, weak in math how to learn. तीन दिन के अंदर सारे देश से मुझे हज़ारों फ़ोन इस मकसद से आए कि कैसे मैं कहता हूँ कि मैं जो विधि अपनाता हूँ उससे वो छात्र जो अपने को क्वांट्स में खुद को कमज़ोर समझते हैं या खुद को कमज़ोर पाते हैं, वो गणित में तेज तरार हो सकते हैं। कुछ शिक्षक के भी फोन आए, प्रोफेसर्स के फोन आए, जिनके अनुसार कोई भी छात्र मन लगाकर मैथ सीखने की कोशिश अगर करेगा तो उनको गणित में तेज तरार ऐसे ही वो हो जाएगा। मैं उनसे किसी भी हालत में इस बात से सहमत नहीं हूँ। मैंने अपने जीवन में बहुत से छात्रों को देखा है जिन्होंने अपने गणित को सुधारने में भरसक कोशिश किया, मगर अपने मंजिल को कभी नहीं पा सके। और उनमें से कुछ छात्रों को तो मैं काफ़ी करीब से देखने का मौका मिला और पाया कि उनके कोशिश में कोई मिलावट नहीं था, मगर हासिल कुछ भी नहीं हो सका। मेरे कहने का मतलब यह है कि उनका गणित कुछ हद तक तो संभला, मगर किसी कंपटीशन को क्रैक करने के जगह तक नहीं पहुँच पाया। सही बोलो तो उनके उन नाकाम कोशिश ने ही मुझे प्रेरित किया कि कुछ ऐसा करूँ कि मामले के तह तक पहुंचूं, किसी तरह कोई रास्ता निकालूं कि जिससे हर छात्र जिनके दिल में चाहत है, आग है, मगर भाग्य का नाम लेकर खुद को मजबूर नहीं पाए। और आज मैं अपने से संतुष्ट हूँ। मैं बोल सकता हूँ कि पढ़ाना एक वैज्ञानिक पद्धति है। जैसे हर इंसान एक समान नहीं होता है, उसी तरह उनके पढ़ने का क्रम भी कभी एक समान नहीं हो सकता है। और आज के दिन में किसी मास्टर या प्रोफेसर को डॉक्टर होने की भी ज़रूरत है। बच्चे की समस्या को नज़र में रखकर उनके पढ़ाने के मॉड्यूल में चेंज लाने की ज़रूरत है, जिससे हर बच्चा जो उनके पास आता है या आया है, जिसने अपने जीवन को संवारने के लिए उन पर निर्भरशील हुआ है, वो निराश नहीं हो। मगर शायद आज के इस कमर्शियल दुनिया में यह आशा करना समुचित नहीं है। चलिए अब हम आगे देखते हैं। जैसे बहुत कोई लोग जानते हैं कि भाई आप क्या जादू करते हैं आप अपने क्लास में, अपने ऑनलाइन क्लास में, वो भी कि आप बोलते हैं कि जो भी बच्चा आपके पास आएगा गणित का कमज़ोर होगा, वो गणित सीख लेगा, वो कैसे होता है। तो मैं कोई इससे ट्रेड सीक्रेट नहीं रखना चाहता हूँ, बल्कि मैं सबसे शेयर करना चाहता हूँ। मैं उन चीजों को दिखाना चाहता हूँ कि जिससे एक बच्चा जो कमजोर होता है वो कैसे अपने मंजिल तक पहुँच सकता है।
आइए अब संख्या पद्धति के ग्रुप ए मतलब पहले ग्रुप के बारे में जानें, जिसमें है लोकल वैल्यू और फेस वैल्यू। लोकल वैल्यू को हिंदी में क्या बोलते हैं? स्थानीय मान। ये अपने स्थान के अनुसार इसका मान होता है। अब स्थान के अनुसार मान जो है, स्थान के अनुसार वैल्यू जो है, उसे हम कैसे निकालते हैं, जरा देखें। देखिए, आपके स्क्रीन में पहले बहत्तर लिखा हुआ है, सेवन। अब इस वीडियो के आधार पर हर दिन 10 से 12 सवाल जो है होमवर्क के रूप में दिए जाते हैं, जिसे उस लड़के को खुद हल करना पड़ता है। ये उन बच्चों के लिए होमवर्क होता है प्रत्येक दिन। प्रत्येक पंद्रह लड़के का एक व्हाट्सएप में ग्रुप बनता है, जिसे मैं क्लास बोलता हूँ। इस क्लास में इस होमवर्क का उत्तर हर दिन बच्चे को पोस्ट करना पड़ता है, जैसे आप नीचे अभी देखेंगे। और अगर कोई बच्चा तीन दिन तक होमवर्क नहीं करता है और उसका समुचित कोई रीजन नहीं होता है तो उस पर पनिशमेंट भी होता है। तो कहने का मतलब है कि आप क्लास में गए तो मतलब आपने डाउनलोड किया, डाउनलोड करके पढ़ा, पढ़ने के बाद आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है, जिसे हम होमवर्क बोलते हैं। और होमवर्क का आपको जो है, जो अभी हमने देख दिखा रहे हैं कि किस तरह के हम होमवर्क देते हैं। अगर किसी लड़के को इस होमवर्क को करने में प्रॉब्लम होता है तो वो अपने व्हाट्सएप क्लास के दूसरे लड़कों से मदद मांग सकता है और कोई उसकी और कोई ना कोई उसकी मदद अवश्य करता है। और सारा दिन यही क्रम चलता है जैसे आप अभी आप देख रहे हैं। इस तरह एक अत्यंत पॉजिटिव वातावरण तैयार हो जाता है। देखने में मैटर बहुत छोटा लगता है, मगर जानेंगे कि ग्रुप स्टडी अपने आप में एक अत्यंत सशक्त मामला है। अब आते हैं रिकैपिचुलेशन प्रोसेस पे, जो मेरे हिसाब से एक अत्यंत पॉजिटिव अप्रोच है। आइए पहले सुने मेरे दो या आ, मेरे दो स्टूडेंट्स का रिकैपिचुलेशन फेज के कटिंग्स, मतलब ये पूरे नहीं है, इसके छोटे से कि आप थोड़ा समझ पाएँगे कि आ, ये क्या है। रिकैपिचुलेशन बेसिकली क्या होता है, जो उन्हें सवाल दिया जाता है उस सवाल को वो तो पहले होमवर्क में करके दिखाते हैं, फिर उसके दूसरे दिन उस सवाल को खुद अपने मुजबानी अपने वॉइस में बताते हैं कि उन्होंने सॉल्व कैसे किया।
Thank you so much sir मेरे गलती को बताने के लिए। सर मैंने क्वेश्चन नंबर सात गलती बोला था। मैं इस क्वेश्चन को फिर से एक बार बोल देता हूँ। क्वेश्चन है सत्रह टू दी पावर एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे प्लस ग्यारह टू दी पावर एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे माइनस सात टू दी पावर एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे के इकाई का अंक कितना है? तो पहले देख लेते हैं सत्रह का। सत्रह में इकाई का अंक सात है। सात to the power four एक होगा।
First of all local value of seven seven के आगे तीन डिजिट्स हैं नाइन फोर थ्री उनकी जगह हम ज़ीरो लिख लेंगे। तो क्या बन गया सेवन थाउज़ेंड उसमें से हमने face value of seven minus करनी है। तो वो तो सेवन ही रहेगी क्योंकि फेस वैल्यू रियल वैल्यू है। तो सेवन थाउज़ेंड में सेवन माइनस करेंगे तो हमारा आएगा six double nine three. So C is the answer. In second question find the difference between local value of nine and three in the six.
देखिए, आप जो अभी रिकैपिचुलेशन सुना आपने, ये उन बच्चों का है जो केवल दो से तीन दिन पहले इस क्लास में ज्वाइन किए हुए थे और जो अपने को कमजोर छात्र मानते हुए मेरे क्लास में ज्वाइन किए हुए थे और वो बता रहे हैं कि उन्होंने अपना होमवर्क को कैसे सॉल्व किया है। देखिए, ये सबको करना पड़ता है, जो नहीं करते हैं उन्हें हम क्लास में नहीं अलाउ करते हैं। ये उनकी वॉइस को रिकॉर्डिंग करके वो इसे अपने व्हाट्सएप ग्रुप में वो देते हैं, जिसका नाम है रिकैपिचुलेशन फेज, और ये हर दिन करना पड़ता है। चलिए कुछ स्टूडेंट का और हम सुनते हैं।
Second day question number first सबसे छो, छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? हमें पता होता है कि प्राइम जो नंबर्स हैं वो टू से स्टार्ट होते हैं, इसलिए सबसे छोटी संख्या टू हो जाएगी। फर्स्ट का answer C।
Hello all team members. Answers for today's recapitulations are, the very first question is to find the least prime number from the given options. As we can see that the least prime number from the given option is 2. So my answer would be 2. In second question, we need to find the prime number from the given options. Here we
और प्रत्येक दिन सारे बच्चों का रिकैपिचुलेशन सुनने के बाद मैं सबको अलग-अलग प्रतिक्रिया देता हूं। वो प्रतिक्रिया कैसा होता है पहले आप जरा सुने इसे। प्रभाकर, ये मानना ही पड़ेगा, कल से तुम्हारे में बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है। अब तुम खुल के बोलने लगे हो और प्रॉपरली तुम डिस्क्राइब कर पा रहे हो। देखो, ये प्रॉपरली जो बोलते हो ना, इससे क्या होता है कि तुम्हारे दिमाग में भी जो प्रॉपर एक पिक्चर फॉर्मेशन होता है। दोस्त, केवल सात दिन, केवल सात दिन इसको मेंटेन करो, फिर देखो खुद को तुम खुद नहीं पहचानोगे। बिलीव करना, लगे रहो। गलत बोलते हैं लोग कि कमजोर कोई होता है, कोई कमजोर वमजोर नहीं होता है। एक छोटी सी कोशिश और सही कोशिश, बस चीजें अपने आप बदल जाती है।
अनेजा, क्यों पानी में नहीं उतर रहा था, है ना? पीछे से धक्का मारा, पानी में उतर गया ना? देख भैया, एक बात समझ ले, शर्माने से कुछ नहीं होता है, शर्माने से। आज तुम बोले, कितना अच्छा बोले। एक क्वेश्चन में तुमने गलती किया हुआ है, उसको मैं भी पॉइंट आउट करूँगा, लेकिन देखो गलतियाँ किससे नहीं होता यार। लेकिन हाँ एक चीज है, अगर तुम वीडियो को दो तीन बार चला के देखते तो तुम्हारे में ये शायद प्रॉब्लम नहीं होता। तो कहीं भी तुम्हारा कंफ्यूज होना हो ना, तो वीडियो को दो तीन बार चला के देखो, फिर देखो कि ये गलतियाँ नहीं होंगी। क्योंकि जब हम वीडियो को देखते हो फिर उसके बाद होमवर्क करते हो ना, तो तुम्हारे दिमाग में जो है एक फ्रेम रहता है और उस फ्रेम का इस्तेमाल करो। इस रिकैपिचुलेशन प्रोसेस के अनंत फायदे हैं। चलिए कुछ फायदे को हम जरा देख लेते हैं। पहला क्या है, होमवर्क में कभी-कभी कमजोर छात्र है ना, दूसरे कॉपी का कॉपी नकल करके दे देते हैं, और चूँकि व्हाट्सएप में सबका रिजल्ट रहता है, सबका होमवर्क किया हुआ होता है, तब तो ये बड़ा ही आसान काम है। लेकिन रिकैपिचुलेशन में चूँकि वॉइस देना पड़ता है, अपने आवाज में सारे चीजों को बोलना पड़ता है, तो ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। फिर दूसरा क्या है, जिसका जहाँ जिस तरह प्रॉब्लम होता है वो जैसे मैं सुनता हूँ तो तुरंत समझ में आ जाता है, जिससे तो उसे उस प्रॉब्लम को दूर करने, करने का मौका मिलता है। जिसे ग्रुप क्लास में होने के साथ-साथ तो देखा जाए तो ये एक तरह का इंडिविजुअल क्लास हो जाता है, क्योंकि हर बच्चे का हर दिन का मैं मुझे रिकैपिचुलेशन सुनना पड़ता है, तो उससे जो है डेली उन पे हम नजर रख पाते हैं। हम सबसे अहम है क्या कि वीक स्टूडेंट का परसेप्शन पिक्चर जो है वो सही रूप से नहीं बनने के कारण ही वो वीक होते हैं या वीक अपने को पाते हैं, और जिसके कारण math में कोशिश करने के बाद भी वो दिमाग में उस math के स्टेप्स को रख नहीं पाते हैं। मगर रिकैपिचुलेशन प्रोसेस में जब वो बोलते हैं तो उनके दिमाग में एक पिक्चर बनने लगता है। जाने ये वीक स्टूडेंट के लिए सबसे आवश्यक स्टेप है, लेकिन ये अंतिम स्टेप नहीं है। उसके बाद हम विजुअलाइज और डक प्रोसेस का सहारा लेते हैं। इससे परसेप्शन पिक्चर फेज की जो टेम्पोररी फेज होता था है उनमें, वो आपके परमानेंट फेज में चेंज हो जाता है। और इस रिकैपिचुलेशन फेज में हर कोई बढ़ चढ़ कर भाग लेते हैं। मेरे क्लास में केवल स्टूडेंट ही नहीं है, बल्कि ऑफिस गोअर्स हैं, डिफेंस पर्सनल्स हैं, जो रिटायरमेंट के बाद एसएससी या बैंक की नौकरी देने के लिए वो हमारे पास आते हैं प्रिपरेशन के लिए। पहले पहले सबको हिचक होता है, मगर एक दो दिन में सब बोलने लगते हैं।
पांचवा, जब आप बोलते हैं और आपके बोलने पर आपको एप्रिसिएशन मिलता है तो math जैसा नीरस सब्जेक्ट भी बहुत ही सरस लगने लगता है। ये एक बहुत बड़ी बात है जो मैं आपको समझा नहीं सकता अभी। छठा है, इस रिकैपिचुलेशन ऑडियो ग्रुप का हर स्टूडेंट दूसरे स्टूडेंट का सुनता है और उसमें अगर कोई गलती होता है तो उसे वो पॉइंट आउट करता है, जो एक अत्यंत अच्छे लर्निंग एटमॉस्फेयर को क्रिएट करता है। दूसरे ने क्या गलत बोला यह जानने के क्रम में हर किसी को दूसरे का ऑडियो सुनने पड़ता, पड़ता है, जिसे एक दिन में ही हर स्टूडेंट को पंद्रह बार, चूँकि एक आपके क्लास में पंद्रह जन होते हैं, उसे पंद्रह बार पैसिव रिवीजन हो जाता है। किसी भी वीक स्टूडेंट के लिए यह अमृत से कम नहीं है। इस क्लास में कोई भी तेज नहीं होता है, हर कोई अपने को कमजोर छात्र बोलता है, तो किसी से कोई छुपता नहीं है, सब सामने आके खड़े हो जाते हैं, सब सामने आके पार्टिसिपेट करते हैं। और सबसे अहम बात है, हर दिन हर स्टूडेंट अपने में आए बदलाव को खुद महसूस करते हैं, जिससे उनका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो आसमान छूने लगता है। आइए अब अगले स्लाइड में हम कुछ और भी विधियों को जान लें, कुछ हल्के से चर्चा कर। देखिए, डक और विजुअलाइजेशन मेथड जो है ये बहुत सारे मेथड्स का एक मिला जुला संगम आप बोल सकते हैं। इस प्रोसेस से ग्रुप के बच्चे को बेसिकली जो पंद्रह बच्चे होते हैं उसको हम तीन ग्रुप में बांटते हैं। प्रत्येक बच्चे की मेंटल रिटेंशन कैपेबिलिटी जो है, दिमाग में कितना रख पाता है, उसके अनुसार मैं ग्रुप तैयार करता हूं। अब शुरू होता है विजुअलाइजेशन मेथड। इस मेथड में मान लें किसी चैप्टर में 45 टाइप के math हैं, 45 टाइप्स के क्वांट्स हैं, उसे खुद प्रत्येक टाइप के सवाल की चर्चा ऑडियो के सहारे करना पड़ता है। आधार होता है। अब उसमें वो कैसे चर्चा करेगा, पहले तो रिकैप्चुलेशन में किया ही था, अब इसमें आता है कि वो वो बोलता है कैसे ये जो सवाल है, पहला नंबर सवाल है दूसरे नंबर सवाल से अलग है, किस आधार से ये अलग है, और चूंकि ये अलग है तो इसके लिए उसको क्या स्टेप लेना होगा। तो समझ लीजिए कि ये जो बोलता है उसके दिमाग में एक जो चैप्टर, उसने जो पहले का जो उसके पास जो परसेप्शन था, उस परसेप्शन को खुद ही खुद खुद क्लियरिटी मिलता है। जब भी कोई चैप्टर खत्म होता है तब यह विधि शुरू हो जाता है। और इस इस एंटायर प्रोसेस होने के बाद वो जो स्टूडेंट है वो अपने हिसाब से पूरे चैप्टर का क्लासिफाई करता है। उसकी मर्जी है किस सवाल को वो किस ग्रुप में रखे, लेकिन उसके लिए उसको एक रीजंस वो देना होता है कि क्यों उसे वो उस ग्रुप में रख रहा है। तो ये एक अलग डक एंड विजुअलाइजेशन प्रोसेस है जो मेरे जानकारी में कम से कम यहाँ के किसी कोचिंग क्लास में तो ऐसी चीज से होता ही नहीं है। मैंने इसमें एक वॉलेट का भी कंसेप्ट जोड़ा हुआ है। वॉलेट का मतलब होता है, आप जानते ही हैं, पर्स जिसमें हम पैसे रखते हैं। तो ये जो वॉलेट है, ये वॉलेट है math का वॉलेट जो उसके जेब में रहता है। तो ये ऐसे होता है कि हमारे क्लास में हर चैप्टर का वॉलेट में एक खाना बनाया हुआ रहता है, जिसमें जो मेरे स्टूडेंट है पहले उस चैप्टर में मेरे द्वारा पढ़ाए गए 45 से 80 टाइप के जो सवाल को विजुअलाइज करके, क्लासिफाई करके उसमें रखते हैं। मैं साधारणतः दो या तीन रेपुटेड ऑथर के बुक से पढ़ाता हूँ। ये सवाल तो उनके पास होते ही हैं। जब ये विधि एक चैप्टर का खत्म हो जाता है तब शुरू होता है ग्रुप के हर लड़के को कम से कम एक सवाल और खोज निकालना और उसे खुद हल करना। और अगर किसी कारण से उससे खुद हल नहीं हो पाता है तो वो पूरे क्लास में ग्रुप डिस्कशन के लिए रख देता है और नियम है कि उस एंटायर ग्रुप में सबको मिलकर उसका आंसर निकालना है। और फिर उस सवाल को वो अपने वॉलेट में उसके जो सपोज 80 टाइप थे, 81 टाइप करके वो उसमें जोड़ देता है, शामिल कर लेता है। जी हाँ, ये वो बच्चे थे जो खुद को चार महीना पहले अपने को कमजोर बोलते थे। अब देखो वो एक तेज तरार छात्र से भी एक कदम आगे चलकर दिखाते हैं। तो ये एक नई सोच के साथ, नए उत्साह के साथ एक कोशिश है। एक ही गोल, जी हाँ, मैं हर स्टूडेंट को बस एक ही गोल देता हूँ। बैंक, एसएससी कतई नहीं, रेलवे कभी भी नहीं, बल्कि ऐसी तैयारी गणित में कि हर एग्जाम में math को मैं क्रैक करके दिखाना।
इसके लिए एक ही स्ट्रेटेजी होता है, कोई भी एग्जाम हो 80% से ज्यादा लाके दिखाओ। जी हाँ, वो उन कमजोर छात्र से मेरा अनुरोध होता है, वो कर भी डालते हैं। अब आते हैं कि इस जो हमने क्वांट्स बोला है उसमें क्या-क्या आता है। एरिथमेटिक 100%, ट्रिग्नोमेट्री जी हाँ, जियोमेट्री हाँ, मेंसुरेशन यस, अलजेब्रा अच्छी तरह, स्टैटिस्टिक्स एंड डाटा इंटरप्रिटेशन जी हाँ, ये सारा कुछ लेके ये पूरा चीज तैयार होता है। तो मतलब है कि उस बच्चे के लिए, जैसे यहाँ पे होते हैं ना, आ, बैंकिंग के लिए तैयारी, एसएससी के लिए तैयारी, रेलवे के तैयारी, मेरे को हँसी आती है। आज क्या वो दिन रह गए हैं जिस दिन में आप बोल सकते हो कि भैया ये बैंक में ही आएगा और किसी एग्जाम में नहीं आएगा? अगर कोई बोलता है तो वो गुमराह करता है, वो उस रेस्पॉन्सिबिलिटी को कभी नहीं लेता है कि अगर कोई आए तो उसे सामने पूछ दे कि भैया आपने तो बोला था, आप तो खड़े नहीं उतरे। क्योंकि कोई कैसे बोल सकता है? क्योंकि या तो वो जो बोलते हैं उनको रात को सपने आते होंगे कि भाई इस साल इस तरह के सवाल आते हैं भगवान से, या आ, कहीं पर तो कोई साठ गांठ होगा। मेरे को भाई ऐसे कोई सपने नहीं आते हैं। मैं तो यही जानता हूँ कि तैयारी का मतलब तैयारी होता है, उसके बीच में कोई अब दीवार नहीं खींच सकते हैं। फास्ट कैलकुलेशन, फटाफट कैलकुलेशन के लिए न जाने मेरे पास कितने बच्चे सवाल करते हैं। चलिए इस क्लास में भी हम क्या करते हैं वो देखें। हर कोई पूछता है कि तेजी से कैलकुलेशन करना कैसे सीखा जाता जा सकता है। मेरा जवाब है कि भैया ये सीखा नहीं, किया जाता है। क्रिकेट का बुक पढ़ के आप कभी अच्छा क्रिकेटर नहीं बन सकते हो। प्रैक्टिस चाहिए, प्रैक्टिस। फास्ट कैलकुलेशन के लिए भी बस एक ही चीज है, ओनली प्रैक्टिस। जल्दी करने की कोशिश से स्पीड थोड़ा बढ़ सकता है, मगर बिजली की गति से आप नहीं कर सकते हैं। इसके लिए चाहिए कुछ साइंटिफिक टूल। जरा आइए इन वीडियो को पहले देख लेते हैं। इन वीडियो से तो आप समझ ही गए होंगे कैसे हम प्रैक्टिस कराते हैं, क्योंकि देखिए जैसे 22 को 22 से गुना होता है, गुना होने के डेढ़ सेकंड के अंदर में उसे सोचना पड़ता है कितना होगा। अगर उसके दिमाग में चार सौ चौरासी आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। डेढ़ सेकंड के बाद उसको चार सौ चौरासी होता है। तो पहले दिन उसको दिखता नहीं है, दूसरे दिन भी शायद नहीं दिखेगा, तीसरे दिन उसको झलक दिखने लगेगा, और पांचवें छठे दिन में तो उसको दिमाग में ही आ जाता है। और वो कितनी तेजी के साथ आता है, कोई स्लो पर नहीं, फटाफट। क्यों? ये बाद में एक सेकंड, हाफ सेकंड में होता है। मतलब आपने दिमाग में इनपुट डाला, दिमाग ने तुरंत आपको आउटपुट निकाल दिया। इसे मैं मेंटल रिफ्लेक्स बोलता हूं।
यह कैसे होता है? स्टूडेंट ने देखा, मतलब विजुअल इनपुट गया और अगले सेकंड में आउटपुट के रूप में उसके उत्तर आ गया। इस टूल से एक दिन में नहीं, मगर 40 से 45 दिन में, हर दिन में 15 मिनट के प्रैक्टिस से यह ताकत आ जाता है। मैं कोई वैदिक math के ट्रिक्स को नहीं सिखाता हूँ। किसी भी ट्रिक से दिमाग पर भरोसा करना कहीं ज्यादा अच्छा होता है। एक साधारण व्यक्ति का मस्तिष्क अभी जितना काम करता है उससे 100 गुना ज्यादा कर सकता है अगर थोड़ी सी कोशिश सही दिशा में किया जाए तो। और इसी कोशिश के क्रम में इन वीडियो के 30 सेट होते हैं, जिसके सहारे धीरे-धीरे प्रयास करके हर स्टूडेंट के कैलकुलेशन पावर में बिजली की गति भर दिया जाता है। 4 माह के इस कोर्स का आप क्या सोचते हैं फी होना चाहिए? मैं इतना सब कुछ इंडिविजुअली हर बच्चे के साथ करके भी एक छात्र को उसके मंजिल दिलवाने के लिए कंप्लीट पैकेज जो है अत्यंत ही कम रखा है। अगर प्रति महीने के हिसाब से देखा जाए तो साढ़े सात सौ रुपया मैंने रखा हुआ है, लेकिन इस जनवरी महीने में ये तो मैंने इतना कम रखा है कि आप प्रति माह तीन सौ रुपये भी नहीं होते हैं, जो कहीं भी किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में पॉसिबल है ही नहीं। और इन सारे चीजों को प्रयास को लेकर क्लास हिंदी में भी अवेलेबल है, इंग्लिश में भी अवेलेबल है। मेरे कुछ आलोचक मित्र ये बोलते हैं कि मैं एडवर्टिजमेंट कर रहा हूँ, मगर मेरा मानना है कि अब खुद को कमजोर मानने वाले गणित के छात्रों को भी अवसर है। यह खबर उनको तक पहुंचाना है और यह अत्यंत आवश्यक है। और इस क्रम में जो बच्चे पैसे के मामले में कमजोर होते हैं उन्हें भी जानना यह जरूरी है कि यह चार्ज ऐसा है जो उनके शहर के कोचिंग इंस्टीट्यूट से भी कहीं कम है। यह जानना उनको आवश्यक है। गाँव में जो छात्र रहते हैं वो सोचते हैं कि कमजोर भी हैं, सोचते हैं शहर में जाके पढ़ने का तो पैसा ही कहाँ है, क्योंकि शहर में रहने खाने का भी तो एक मामला आता है ना। तो इसके लिए जरूरी है कि ये सारे लोग जाने, और जिसके लिए अगर ये एडवर्टिजमेंट है, मैं कुछ गलती कर रहा हूँ तो मैं फक्र के साथ बोलता हूँ ये गलती जो है मैं जरूर करूँगा, क्योंकि इस गलती से कुछ लड़कों का भला तो अवश्य होगा।